So hey guys, welcome back to our channel. तो भाई बात कर लेते हैं डब्बा की। जैसा कि डब्बा का कल का व्लॉग आया, अम्मी का बर्थडे था, अम्मी का ऑपरेशन था, सब कुछ निकल गया, मैंने सारे व्लॉग देखे बट मैं रिएक्शन वीडियो नहीं बना पाई। तो मेरी जो ये वाली रिएक्शन वीडियो ये कुछ मिक्स एंड मैच होने वाली है। तो मैं कल की वीडियो की बात कर लेती हूँ। कल का व्लॉग देखा तो भाई फाइनली जो है ना फन्नी अपने पेरेंट्स के पास चला ही गया। बहुत अच्छा लगा और कहीं ना कहीं वो खुश भी था कि वो अपने पेरेंट्स के पास जा रहा है, क्योंकि वो बेचारा इस टाइम अभी अपने ससुराल में रह रहा है। यहाँ पे ना उल्टा हिसाब किताब है, जहाँ पे लड़की को ससुराल में रहना चाहिए वहाँ पे लड़का अपने ससुराल में रह रहा है। तो जब फन्नी जा रहा था ना, वहाँ पे जो इनकी मैडम है, जो इनकी मोहतरमा है, वो कुछ ज़्यादा ही उदास लग रही थी। मुझे समझ नहीं आया कि यार ये इतने उदास क्यों हो रही है। लेकिन बाद में लगा कि भाई वो अपने पेरेंट्स के पास जा, जो कि ये चाहती नहीं कि भाई वो जाए, क्योंकि जब ये जाती, ये खुद ही जब ससुराल में नहीं रहती तो भाई उसको भी अपने पेरेंट्स के पास क्यों रहने देगी। अगर ये इतनी अच्छी होती तो अपने ससुराल में रहती, अपने सास ससुर की जो है सेवा पानी करती, वो लड़का वहीं रहता, इकलौता बेटा है उनका। पर नहीं, जैसे ही शादी हुई वहाँ से जो है फन्नी को भी उड़ा के फुर्र करके ले आई मुंबई। जब फन्नी जा रहा था तो जो डब्बा की माँ है वो भी बहुत ज़्यादा मजाक उड़ा रही थी, अरे डब्बा क्या रोई तो हो गई ना। वो कह रहे कि आपको क्या लगता है आंसू तो आए ही होंगे, है ना, इतने दिन जो साथ साथ रहते हैं। सही बताऊँ तो मुझे तो नहीं लगा कि उसकी आँख में कोई आंसू था। क्यों? उसकी आँख में आंसू तब आता है जब वो अपने मायके से ससुराल जाती है ना, तब उसको रोना आता है। वो भी इसलिए आता है क्योंकि ना वहाँ जाके काम करना पड़ता है, सास ससुर की सेवा करनी पड़ती है। और मायके में क्या, माय मायके में तो रोब जमाती है, जो बच्चे हैं दोनों टीजा टिहान, इनके ऊपर रोब जमाना, खाला के ऊपर रोब जमाना, माँ को कुछ भी बोल देना। तो भाई यहाँ पे तो उसका ये सब चलता है, वहाँ पे ये सब चलता नहीं, वहाँ तो बिल्कुल उल्टा है। ससुराल में तो देखो ससुराल की तरह रहना पड़ता है। जब ये गाड़ी में जा रहे थे ना तो कुछ वहाँ पे कुछ टाइमिंग थी, मैंने कमेंट देखा था, एक्चुअली मैं भी देख के थोड़ी हैरान हुई। मैंने दोबारा से जाके व्लॉग देखा उस टाइम पे, तो किसी ने कमेंट किया हुआ था कि इतने टाइम पे जो है ना ये अपनी प्रेगनेंसी रिपोर्ट चेक कर रही थी, आप लोग भी देखो। मैंने जब जाके देखा तो मुझे वो प्रेगनेंसी रिपोर्ट तो नहीं लगी, लेकिन हाँ हो सकता है किसी को लगा हो क्योंकि वो सोनोग्राफी थी और सोनोग्राफी एक्चुअली उसका जो है अभी ट्रीटमेंट चल रहा है क्योंकि उसको पीसीओडी है, और पीसीओडी है तभी वो जो है ना बार बार डॉक्टर के पास जाती है, क्योंकि पीसीओडी में होता है क्या है कि सिस्ट वगैरह हो जाते हैं और उसके बाद जो है बार बार सोनोग्राफी करके देखना पड़ता है कि अब कितना सिस्ट है, कितना रह गया, कितना रिमूव हो गया। तो I think वो जो है ना सोनोग्राफी की रिपोर्ट थी उसके हाथ में। तो चलिए ये तो क्लियर हो गया कि प्रेगनेंसी वगैरह भी नहीं है, और होगी तो शायद ये बता ही देंगे या फिर इनकी हरकतों से क्या है ना पता लग ही जाएगा। जो है नीचे आया रूहान, है ना, वो रूहान बेबी। एक्चुअली वो बच्चा जब भी आता है ना इन सबकी हरकतों को देख के वो ऐसा शौक हो जाता है कि ना जाने भैया मैं क्या देख रहा हूँ, क्योंकि इधर माँ है तो माँ की मोटर लाफ वाली हंसी बंद नहीं होती, वो इस तरीके से मुझे खिलाती है कि मैं एकदम डर ही जाता हूँ, है ना। और यहाँ नीचे आई तो बुआ है इनकी डब्बा, वो अपना कपड़ा लेके कभी नीचे कभी ऊपर, कभी नीचे कभी ऊपर, वो बच्चा तब भी नहीं हंस रहा। मतलब ये सारी कोशिशें कर लेते हैं कि किसी तरह स्माइल तो कर दे, बट वो स्माइल नहीं करता।
क्योंकि इनकी हरकतें ऐसी नहीं होती। मैडम जी ने बोला कि जैसे कि आपको इनके व्लॉग में पता है, कुकिंग होती है, शॉपिंग होती है, ठीक है, बाहर घूमना फिरना हो गया, पूरा व्लॉग हो गया हम इनका कंप्लीट। तो वैसे ही सेम जैसा हमेशा रहता है कि कुकिंग कर रही हूँ, बिरयानी बना रही हूँ। भैया इतना ज़्यादा तेल उसमें, इतना ऑयल, जबकि इस मैडम को पीसीओडी, इनको ये नहीं पता कि भैया ऑयली चीज़ें जो हैं बंद होनी है, मुझे कार्ब्स नहीं खाना, मुझे हाई प्रोटीन पे ध्यान रखना है, लेकिन नहीं, अरे भाई भाड़ में गई डाइटिंग वाइटिंग, पहले अपना जो है ना जीभ का हम अपना टेस्ट लेंगे, उसके बाद देखेंगे। इन्होंने बिरयानी बनाई, इतना ज़्यादा ऑयल था, मतलब देख के मुझे लगा कि यार ये जो ट्रीटमेंट करवा रही हैं यार ये सक्सेस होगा भी नहीं होगा इस तरीके के, अगर ये तेल खा रही हैं अपनी डाइट में। छोड़ो हमें क्या, वैसे भी तो क्या है ना कि ये लोग नहीं मानने वाले, आप चाहे कितना ही इनको समझा लो वीडियो बना बना के, इनकी सेहत पे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। अच्छे पूरे व्लॉग का सबसे जो बुरा पार्ट था ना वो था Mehar वाला, है ना। अगर आप लोगों ने देखा होगा कि Mehar ko किस तरीके से ये लोग एक तरीके से कहते हैं ना कि बेइज्जती करना, वो सब कर रहे हैं। लेकिन उसके बाद इसको पता है कि मैं किस तरीके से दूसरे इंसान की बेइज्जती कर रही हूँ और उसको कैसे क्लियर भी करना है, बाद में ये बोलती भी है। लेकिन हुआ क्या, वहाँ पे बोली कि भैया इंग्लिश में बात करेंगे हम तो। अच्छा वहाँ पे टीज़ा है वो तो देखो मुंबई में रहती है, तो मुंबई का आपको पता है स्कूल्स या फिर तौर तरीके कुछ भी कह लीजिए, सिटी में रहती है, हाई सिटी में, है ना। लेकिन वो जो लड़की है Mehar, वो रहती है महोदा में, तो मुंबई में और महोदा में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। अब मुंबई के स्कूल और महोदा के स्कूल में भी बहुत ज़्यादा फ़र्क है, तो जिस तरीके की एजुकेशन मुंबई में वैसी महोदा में नहीं होगी, तो इसलिए शायद वो जो बच्ची है Mehar, वो इतनी अच्छी खासी इंग्लिश नहीं जानती, लेकिन इन लोगों ने उसको जो है torture कर, torcher करना बिल्कुल नहीं छोड़ा। मतलब उस लड़की के पीछे पड़ के कि भैया इंग्लिश बोलो, तुम्हें मूवी देखनी है नहीं देखनी, उस बेचारी को आती नहीं, ना उससे बोला जा रहा, और इतना ज़्यादा वो कैमरे के सामने अपने आप को ऐसा फील कर रही होगी कि अगर कोई दूसरा इंसान उसको देख रहा है, शायद काफ़ी सारे लोगों के अंदर ऐसा फील होता भी होगा कि भाई अगर हमें कोई चीज़ नहीं आती ना, तो अगर आप सामने कैमरा ऑन कर रहे हो तो और ज़्यादा अपने आप को वो लो फील करता है। तो सेम ऐसा ही जो है ना Mehar के साथ वहाँ पे हो रहा था। बट इन लोगों को बिल्कुल शर्म नहीं आती। कभी ये जो है ना डब्बा देखो, कभी माँ की बेइज्जती करती, किसी को भी नहीं छोड़ती व्लॉग में, किसी को भी। इवन जो सारा है ना, सारा तक उसके साथ ऐसा बिहेव करती है। मैंने कई बार इनके व्लॉग में देखा है, जब ये जो है अपना रूहान से मिलने ऊपर गए थे माँ बेटी, तो उन्होंने जो है इनकी मम्मी ने, मतलब जो इनकी खाला है बाहर आई है जो, उन्होंने गोदी में उठा रखा था रूहान को, और साथ में जो है Mehar बैठी हुई थी। वो जो है ना उसको इतना भी ज़्यादा राइट नहीं है कि बच्चे को अच्छे से वो खिला सके, उस बच्चे का साइड से हाथ पकड़ रही है, टच कर रही है, मतलब उसका मन कर रहा है खिलाने का। बट I don't know, मुझे नहीं पता कि ये उसके साथ क्यों कर रहा है, एज ए कंटेंट उस लड़की को जो है ना इस टाइम पे यूज़ किया जा रहा है। अच्छा बात कर लेते हैं जनाब और मैडम की। तो मैडम का सबसे जो मोस्ट वाला जो सीन था ना, जो सबसे ज़्यादा ट्रोल हुआ है, हुआ है जब वो रूहान को जो है वॉश बेसिन में खड़ा कर देती है और उस उसमें जो है ना अच्छे खासे से पानी भर देती है।
और बच्चा उसमें खड़ा है और ऐसा वॉश बेसिन आपको भी पता है कि स्प्लिट किया जाता है, हैंड वॉश किए जाते हैं, मतलब वो गंदगी से भरी होती है वो चीज़, है ना, आपको पता है। टॉयलेट में वॉश बेसिन हो, टॉयलेट सीट हो, जर्म से मतलब भरी पड़ी होती है। वहाँ पे उस बच्चे को जो है खड़ा कर देती है और वहाँ पे वो छपक छपक बच्चा खुश हो रहा है। एक बात बताओ यार, क्या इनके पास इतने पैसे नहीं कि उसके लिए बच्चे के लिए एक बाथ टब तक ले आए? क्या अगर ये बोल रहे कि फिर बाद में जो है बोलती है कि इसे ना शौक है, इसको अच्छा लगता है पानी में। यार दुनिया भर के पूल्स आते हैं, छोटे छोटे बच्चों के इतने सारे टॉयज़ आते हैं ऐसे ऐसे आजकल तो पूछो ही मत, लेकिन नहीं वो नहीं लेके आएंगे। मुझे लगता है शायद ये नहलाती भी बच्चे को ना वॉश बेसिन में होगी। का जो इनका ऑपरेशन हुआ था, देखो उनके बेटे ने ज़रा सी भी, मैं कह रही हूँ, वो नहीं छोड़ी अपनी तरफ से कि भाई माँ का ऑपरेशन हुआ है, मैं क्या कर रहा हूँ, कैमरा लेके कंटेंट बना रहा हूँ, पूरा कंटेंट बना डाला। वैसे इनकी अम्मी जो है बहुत तौर तरीके से रहती हैं, सिर विर ढक के पल्लू वल्लू अच्छे से लेके रहती हैं। और उस टाइम पे जब वो ऑपरेशन थिएटर में, सॉरी रूम में थी, तो वहाँ पे उनके सिर पे दुपट्टा भी नहीं था, उनके हेयर्स वगैरह दिख रहे, तो उनको सोचो किस कैसा फील हो रहा होगा कि यार मैं किस तरीके से रहती हूँ, क्या मेरा बेटा जो है ना मेरी पूरी नुमाइश कर रहा है यहाँ पे। इन लोगों को क्या फ़र्क है, इनको कोई फ़र्क नहीं भैया, डॉलर आने चाहिए, व्लॉग हमारा ट्रेंड पे जाना चाहिए, ठीक है, इन सब लोगों को इसी चीज़ से मतलब है और किसी चीज़ से कोई मतलब नहीं है। फिर जनाब जो है माँ के बर्थडे पे लेके आए वॉच, है ना, आपको सबको पता है कि वॉच लेके आए। तो माँ को बोला कि आपने को जो है ना दस हज़ार स्टेप जो है डेली पूरे करने हैं, अम्मी देख लेना, अम्मी मैं पूरा चेक करूँगा। अम्मी तो डर गई है ना कि भैया दस हज़ार स्टेप, मैं यहाँ दो हज़ार स्टेप भी पूरे नहीं कर पाऊंगी और दस हज़ार स्टेप, और अगर दस पूरे नहीं हो तो बेटा तो मुझे बहुत ज़्यादा डांटेगा। तो वो तो भैया घबरा गई, बहुत बहुत ज़्यादा घबरा गई थी वो सीन देके। लेकिन हाँ ये है कि वो खुश भी नहीं हुई वॉच लेके, वो खुश होती अगर उन्हें कुछ गोल्ड डायमंड ये सब चीज़ें दी जाती। फिर उसके बाद सूट दिया तो भैया सूट देख के उनके एक्सप्रेशन एकदम से मतलब अच्छे हो गए। अम्मी ने पूछा कि भाई ये किसकी पसंद है? हाँ पिपिका की पसंद है, लेकिन वो आराम से बैठी है ना अपना जवाब देना ना कुछ। लेकिन जैसे वो पहले इस घर में आई थी ना, सबको जो है मक्खन मलाई जो है लगाया जाता था, अम्मी का बर्थडे हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, हम ये कर रहे हैं, हम वो कर रहे हैं, उस टाइप का कुछ भी नहीं करता, क्योंकि वो इस घर में जो है फिक्स हो चुकी हैं अभी। ये था मेरा एक छोटा सा रिएक्शन, तीन चार व्लॉग को मिला के था, लेकिन मैं आगे से ध्यान रखूँगी। और अगर आपको मेरा ये पॉडकास्ट पसंद आता है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं आगे से जो है प्रॉपर पॉडकास्ट बनाया करूँगी इस फैमिली पे। सो, अगर आपको ये पॉडकास्ट पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। सो बाय, मैं मिलती हूँ आपसे एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय।